पर PM मोदी का संबोधन। लोगों में योग के प्रति उत्साह बढ़ा है और योग आत्मबल का बड़ा माध्यम है। सभी देशों ने कोरोना संकट का डटकर सामना किया। PM मोदी के संबोधन की बड़ी बातें आपको बता रहे हैं। योग से श्वसन तंत्र मजबूत होता है। बड़ी जानकारी इस वक्त आपको बता रहे हैं। 7वां अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर PM मोदी का संबोधन और लोगों में योग के प्रति उत्साह बढ़ा है। PM मोदी ने कहा, योग आत्मबल का बड़ा माध्यम है। साथ ही सभी देशों में कोरोना संकट का सामना किया और योग से श्वसन तंत्र मजबूत हुआ है। तो बड़ी जानकारी से आपको रूबरू करा दें, जहां पर प्रधानमंत्री के संबोधन की ये बड़ी बातें आपको बता रहे हैं, जहां पर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, सभी देशों ने कोरोना संकट का डटकर सामना किया, योग से श्वसन तंत्र मजबूत होता है। तो 7वां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर PM मोदी का संबोधन और लोगों में योग के प्रति उत्साह बढ़ा है और योग आत्मबल का बड़ा माध्यम है। तो 7वां अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर PM मोदी का संबोधन, जहां पर PM मोदी ने कहा, हर व्यक्ति स्वस्थ हो, लोगों में योग के प्रति उत्साह बढ़ा है और योग आत्मबल का एक बड़ा माध्यम है। तो सभी देशों ने कोरोना संकट का सामना किया और योग से श्वसन तंत्र मजबूत होता है। तो योग आत्मबल का बड़ा माध्यम है। प्रधानमंत्री मोदी ने 7वें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर संबोधन किया था और अपने संबोधन में ये बड़ी बातें प्रधानमंत्री मोदी ने कही। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, डॉक्टर्स ने कोरोना काल में डटकर इसका सामना किया। अच्छा स्वास्थ्य सभी सफलताओं का प्रतीक है। योग हमें प्रमाद से प्रसाद तक ले जाता है। योग हमें नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी की तरफ ले जाता है और योग से श्वसन तंत्र मजबूत होता है। तो 7वें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर प्रधानमंत्री का संबोधन, यहाँ पर प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, योग दिवस पर हर व्यक्ति स्वस्थ हो और लोगों में योग के प्रति उत्साह बढ़ा है। योगा करने से लोगों को नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी की ओर बढ़ने में मदद मिलती है। PM मोदी ने कहा, सभी देशों ने कोरोना संकट का सामना किया और योग से श्वसन तंत्र मजबूत होता है।
ये क्या, तो योग आत्मबल का बड़ा माध्यम है। योग से श्वसन तंत्र, तो योग आत्मबल का एक बड़ा माध्यम है। योग दिवस पर देशवासियों को प्रधानमंत्री मोदी ने संबोधित किया और प्रधानमंत्री मोदी के संबोधन की बड़ी बातें आपको बता रहे हैं, जहां पर लोगों में योग के प्रति उत्साह बढ़ा है। पूरे देश ने और दुनिया ने कोरोना का डटकर सामना किया और 7वां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है आज। और इस मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने देश की जनता को संबोधित करते हुए कहा कि योग से श्वसन तंत्र मजबूत होता है, आत्मबल बढ़ता है। योग के माध्यम से दुनिया के कोने कोने में नए योग साधन बन रहे हैं, जिससे लोगों को काफ़ी सुविधाएं हो रही है, स्वस्थ रहने के लिए सुविधाएं मिल रही है। डॉक्टर्स ने कोरोना में योग को हथियार बनाया था और कहीं ना कहीं योग से कोरोना से निपटने में काफ़ी मदद मिली थी। तो बता दें, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि योग हमें नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी की तरफ ले जाता है। और 7वां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने देशवासियों को संबोधित किया और लोगों में योग के प्रति उत्साह बढ़ा है। तो हर व्यक्ति स्वस्थ हो, प्रधानमंत्री का ये कहना था और कहा लोगों में योग के प्रति उत्साह बढ़ा है, योग आत्मबल का बड़ा माध्यम है। वहीं आइए डॉक्टर हर्षवर्धन योगा कर रहे हैं, आपको सीधे ले चलते हैं, सीधी तस्वीरें वहां की दिखाते हैं जहां पर स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन योगा करते हुए नजर आ रहे हैं। और ये सीधी तस्वीरें यहाँ पर आज 7वें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर दुनिया के साथ देश भर में लोग योगा दिवस को मनाते हैं। और बता दें कि 2015 में इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री मोदी ने की थी और आज 7वां अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस है। और इस मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने जनता को संबोधित किया और देशवासियों को संबोधित करते हुए पीएम ने कहा हर व्यक्ति स्वस्थ हो, और लोगों में योग के प्रति उत्साह बढ़ा है। और ये सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां पर स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन योगा करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, आज 7वां अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस है और इस मौके पर देश भर में लोग योगा दिवस मना रहे हैं। सभी देशों ने कोरोना संकट में योगा को हथियार बनाया था और योगा से श्वसन तंत्र भी मजबूत होता है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, दुनिया के कोने कोने में नए योग साधन बन रहे हैं। ऑनलाइन क्लास में छात्रों को योग करवाया जा रहा है और डॉक्टर्स ने कोरोना में योग को हथियार बनाया है। तो योग हमें प्रमाद से प्रसाद तक ले जाता है, प्रधानमंत्री मोदी का ये कहना है। और ये सीधी तस्वीरें आपको दिखा रहे थे जहां पर स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन योगा कर रहे थे। बता दें, आज 7वां अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। इसके मौके पर देश भर में लोग योगा दिवस मना रहे हैं और इस मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने देशवासियों को संबोधित किया और योगा को लेकर प्रेरित भी किया। उन्होंने कहा, अच्छा स्वास्थ्य सभी सफलताओं का माध्यम है। योग हमें प्रमाद से प्रसाद तक ले जाता है। तो योग हमें नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी की तरफ ले जाने में मदद देता है। और प्रधानमंत्री मोदी ने आज 7वें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर जनता को संबोधित किया और योगा से जुड़ी कई बड़ी बातें कही। उन्होंने कहा कि योगा ने कोरोना काल में लोगों को ठीक होने में बेहद मदद की है और लोगों में योग के प्रति उत्साह भी बढ़ा है और पूरे दुनिया में योग को लेकर नए नए माध्यम बनाए जा रहे हैं। ऑनलाइन क्लासेस के जरिए लोगों को योगा सिखाया जा रहा है और योग से श्वसन तंत्र मजबूत होता है। दुनिया के कोने कोने में नए योग साधन जो है वो बन रहे हैं। ऑनलाइन क्लास में छात्रों को योग करवाया जा रहा है। तो डॉक्टर्स ने कोरोना में योग को हथियार बनाया और अच्छा स्वास्थ्य सभी सफलताओं का माध्यम है।
तो 7वें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के मौके पर पूरे देश भर में योगा दिवस मनाया जा रहा है और इस मौके पर प्रधानमंत्री मोदी ने भी जनता को संबोधित किया, देशवासियों को संबोधित किया और योगा के महत्वता के बारे में उन्हें अवगत कराया। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, हर व्यक्ति स्वस्थ हो, लोगों में योग के प्रति काफ़ी उत्साह बढ़ा है और योग आत्मबल का बड़ा माध्यम है।